हेलो मित्रों, नमस्कार, जय हिंद। स्वागत है आप सभी का प्राचीन भारत के इतिहास में। आज का हमारा टॉपिक क्या है मित्रों? पाषाण काल। ठीक है, पाषाण काल या Stone Age. आज हम इससे जो जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनेंगे सभी हम डिस्कस करेंगे आप सभी से। तो चलिए देखते हैं पहले क्वेश्चन की तरफ। पहला क्वेश्चन हमारा है, कोपेनहेगन संग्रहालय की सामग्री से पाषाण, कांस्य और लौह युग का त्रियुगीय विभाजन किया गया था। तयगा इस तीन युग का विभाजन पाषाण, कांस्य और लौह युग का विभाजन जो वहां कोपेनहेगन सामग्री रखी गई है उसके हिसाब से किया गया था। वो किसने किया था? थॉम्सन ने, चाइल्ड ने, टेलर ने या लुब्बाक ने? तो किसके द्वारा किया गया था ये? ये थॉम्सन द्वारा किया गया था। ठीक है, थॉम्सन द्वारा, ऑप्शन ए इसका सही राइट आंसर है। कब किया गया था? 1820 ईस्वी में। 1820 ईस्वी में थॉम्सन द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है मित्रों, उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ हुआ था। तयगा जो उत्खनन से प्रमाण मिले हैं उससे पशुपालन का प्रारंभ सर्वप्रथम कब से माना जाता है? मध्य पाषाण काल में, उच्च एवं उच्च एवं पाषाण काल में, निम्न पाषाण काल में, मध्य पूर्व पाषाण काल में। तो कब माना जाता है पशुपालन? पशुपालन का प्रारंभ कब हुआ था? ये मध्य पाषाण काल में हुआ था। ठीक है, मध्य पाषाण काल में हुआ था। और मध्य पाषाण काल में कब हुआ था? लगभग इसके अंतिम चरण में हुआ था। ठीक है, अंतिम चरण में, मध्य पाषाण काल के अंतिम चरण में ये पशुपालन का साक्ष्य मिलता है कि पशुपालन शुरू हुआ था। अगला क्वेश्चन है मित्रों, मध्य पाषाण काल में पशुपालन के प्रमाण जहां मिले वह स्थान है, यानी जो उत्खनन से प्रमाण मिले कि यहाँ पशुपालन किया जा रहा था मध्य पाषाण काल में, वह स्थान वर्तमान में कहाँ है? आदमगढ़, बीरभानपुर, चोपनी मांडो या फिर लंघनाज। तो कहां पर है मित्रों? यह हो जाएगा आदमगढ़। ठीक है, आदमगढ़ में ये प्रमाण मिले हैं। और आदमगढ़ कहां पर है? ये प्रतापगढ़ में है। कहां पर है? प्रतापगढ़ में। प्रतापगढ़ कहां का है? यूपी का एक जिला है। ठीक है, यूपी का ये जिला है। और इसके साथ साथ साक्ष्य मिले हैं, आप देख लीजिएगा, बागेर। ठीक है, बागेर कहां पर है? बागेर है भीलवाड़ा। और भीलवाड़ा कहां पर है? राजस्थान। राजस्थान का जिला है, यहाँ भी साक्ष्य मिले हैं। और और कहां पर मिला है? और आदमगढ़ कहां पर है? ये प्रतापगढ़ में नहीं होगा, ये होशंगाबाद में होगा। ठीक है, होशंगाबाद, होशंगाबाद। और होशंगाबाद कहां पर है? एमपी, मध्य प्रदेश में। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन होशंगाबाद होगा।
अगला क्वेश्चन है मित्रों, निम्नलिखित में से किस स्थल से हड्डी के औजार प्राप्त हुए हैं? कहिएगा किस स्थल से हड्डी के औजार या हथियार प्राप्त हुए हैं? महदहा से, चोपानी मांडो से, काकोरिया से या फिर सराय नाहर से। तो हड्डी के औजार कहाँ से मिले हैं? ये मिले हैं मैदहा से। हड्डी के औजार मैदहा से मिले हैं। राइट ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए, मैदहा से मिला है। और ये मैदहा ये है प्रतापगढ़ में, ठीक है, प्रतापगढ़ में मैदहा है, प्रतापगढ़ यूपी में जो है, यहाँ मैदहा से हड्डी के औजार प्राप्त हुए हैं। और यहाँ पर हड्डी, हड्डी और सींग, हड्डी और सींग से भी बने हैं, ठीक है, केवल हड्डी ही नहीं सींग से भी बने हुए हैं औजार मिले हैं। अगला क्वेश्चन है मित्रों, तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा मित्रों? ए, मैदहा से। अगला क्वेश्चन है, हड्डी से निर्मित आभूषण भारत में मध्य पाषाण काल के संदर्भ में प्राप्त हुए हैं। कहेगा मध्य पाषाण काल में हड्डी से बने हुए आभूषण कहाँ प्राप्त हुए हैं? मैदहा से, लेखहिया से, सरायनाहर से या चोपानी से। तो कहाँ से मिले हैं? मैदहा से। हथियार भी मिले हैं हड्डी के और आभूषण में मिले, भी मिले हैं। आप लोगों ने फिल्मों में देखा होगा कि जो आदिवासी होते हैं गले में कुछ दांत के माले जैसे पहने रहते हैं, तो वही सब उसी प्रकार बनाया जाता था हड्डी के, हड्डी के जो होते हैं आभूषण, और बहुत सुंदर सुंदर बनाए जाते थे। अगला क्वेश्चन है मित्रों, एक ही कब्र से तीन मानव कंकाल निकले हैं। तयगा एक कब्र में तीन मानव कंकाल निकले हैं, मान यानी मतलब कि एक साथ तीन आदमियों को, मृत आदमियों को दफनाया जाता था। वो कहाँ से मिले हैं? सराय नाहर से, दमदमा से या लंघनाज से या मैदहा से। तो कहाँ से निकले हैं ये तीन मानव कंकाल? बताइएगा ये सराय नाहर यहाँ से दमदमा से निकले हैं, ठीक है, दमदमा से निकले हैं। और दमदमा और इसके साथ साथ दमदमा से तो तीन निकले हैं और सराय नाहर से कितने निकले हैं? सराय नाहर, सराय नाहर से एक साथ चार, ठीक है, चार मानव कंकाल के अवशेष निकले हैं, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? दमदमा। और यहाँ जो कब्रें होती थी ये छिछली होती थी, ठीक है, जिस कब्रों में दफनाया गया, जो कब्रे का अवशेष मिला वो छिछली और अंडाकार होती थी, छिछली और अंडाकार होती थी, इंपॉर्टेंट है।
अंडाकार, ठीक है, याद रखिएगा जो दमदमा में मिली है और यहाँ पे मिली मिली है ये छिछली और अंडाकार कब्रें होती थी। तो इसका राइट ऑप्शन बी हो जाएगा मित्रों। अगला क्वेश्चन है, खाद्यान्नों की कृषि सर्वप्रथम प्रारंभ हुई थी। तयगा खाद्यान्न की यानी कृषि कहाँ से प्रारंभ हुई थी? मध्य पाषाण काल में, नव पाषाण काल में, पूरा पाषाण काल में। कहाँ पर हुई थी मित्रों? ये सर्वप्रथम नव पाषाण काल में हुई थी। इसके साक्ष्य नव पाषाण काल में मिले हैं। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा। यहां से पता चलता है कि मानव कृषि कार्य में कार्यरत थे, ठीक है, इनको यहां पर ज्ञात हुआ। अगला क्वेश्चन है मित्रों, भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिलता है? भारत में मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ पर मिलता है? नीलगिरी पहाड़ियां, नर्मदा घाटी में, शिवालिक पहाड़ियों में या फिर नल्लामलाई की पहाड़ियों में। तो मानव का सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिलता है कि यहाँ पर मानव थे? ये नर्मदा घाटी में। और नर्मदा घाटी में विशेषकर कहाँ? ये एमपी में, ठीक है, एमपी में। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट ऑप्शन बी हो जाएगा। और खोज कब हुई थी? ये उन्नीस सौ बयासी में इसका साक्ष्य मिले थे, ठीक है, उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में मिले थे इसके साक्ष्य। अगला क्वेश्चन है मित्रों, मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज था। तयेगा मानव द्वारा सर्वप्रथम प्रयुक्त अनाज क्या था? गेहूं, जौ, चावल या फिर बाजरा। तो क्या था मित्रों? ये जौ या बार्ले, जौ या बार्ले। और इसका साक्ष्य कब मिला है, यानी कब से? लगभग ये आठ हजार ईसा पूर्व, आठ हजार ईसा पूर्व या बीसी भी कह सकते हैं, आठ हजार बीसी इसके साक्ष्य मिले हैं। अगला क्वेश्चन है मित्रों, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। कहेगा भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के सर्वप्रथम साक्ष्य कहां पर प्राप्त हुए हैं? प्राचीनतम, सबसे प्राचीन यानी पुरानी। कोलडीहवा से, लहुरादेव से, टोकवा से या फिर मेहरगढ़ से। तो कहां से सब सर्वप्रथम प्राप्त हुए हैं प्राचीनतम? ये लहुरादेव से। और लहुरादेव कहां पर है? ये संत कबीर नगर, संत कबीर नगर, संत कबीर नगर से प्राप्त हुए हैं सर्वप्रथम कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य, ठीक है। और कब प्राप्त हुए थे? ये लगभग आठ हजार से 8000 से 9000 बीसी या ईसा पूर्व, ठीक है, 8000 से 9000 बीसी तक। तो इसका क्या मित्र हो जाएगा राइट ऑप्शन? लहुरादेव। अगला क्वेश्चन है, उस स्थल का नाम बताइए जहां से प्राचीनतम स्थायी जीवन के प्रमाण मिले हैं। तो कौन सा स्थान है जहां पर सबसे प्राचीनतम अस्थायी जीवन यानी वहां पे जो मानव रहते थे वो अस्थायी रूप से रहते थे। ऑप्शन ए है धौलावीरा, कालीबंगा, मेहरगढ़ या फिर किलेगुल मोहम्मद। तो कहां से मित्रों प्राप्त हुआ है? ये सर्वप्रथम सबसे प्राचीन ये मेहरगढ़ से प्राप्त हुआ है। और मेहरगढ़ कहां पर है? मेहरगढ़ बलूचिस्तान, ये बलूचिस्तान में पड़ेगा जो वर्तमान में पाकिस्तान है, ठीक है, पाकिस्तान का क्षेत्र में पड़ेगा बलूचिस्तान में, बलूचिस्तान, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? Option C Mehrgarh. और कब प्राप्त हुए थे? ये लगभग 7000 ईसा पूर्व के या बीसी के आसपास, ठीक है, 7000 बीसी के आसपास मानव जीवन का अस्थायी साक्ष्य यहां से प्राप्त हुआ था मेहरगढ़ से। अगला क्वेश्चन है मित्रों, भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य कहां से प्राप्त हुए हैं? तो भारत भारत में भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के सर, सबसे प्राचीनतम साक्ष्य कहां से प्राप्त हुए हैं? हड़प्पा, लोथल, मेहरगढ़ या फिर मुंडिगाक, मुंडिकाक, ठीक है। तो कहां से मिले हैं मित्रों? ये मेहरगढ़ से। लेकिन आप लोग सोच रहे होंगे हमने अभी कोल्डिहवा बताया था, लहुरादेव, ठीक है। आप लहुरादेव जब उस वो तो नवीन खोजा गया, लेकिन अगर लहुरादेव ऑप्शन में नहीं होगा तो आप लोग मेहरगढ़ पे लगाएंगे, ठीक है, क्योंकि मेहरगढ़ जो है, मेहरगढ़ लगभग 7000 ईसा पूर्व के आसपास यहाँ से कृषि का प्राप्त हुआ है और लहुरादेव में 8000 से 9000 के बीच में ईसा पूर्व के बीच में प्राप्त हुआ था। लेकिन नवीनतम अगर वो नहीं रहेगा ऑप्शन में लहुरादेव तो आप मेहरगढ़ लगाइएगा, क्योंकि सबसे पहले इसकी खोज हुई, फिर उसके बाद जब और पुराना मिला लहुरादेव, जो कि संत कबीर नगर और ये मेहरगढ़ बलूचिस्तान में है। अगला क्वेश्चन है मित्रों, निम्नलिखित में से किसको चाकोलिथिक युग भी कहा जाता है? किसे चाकोलिथिक युग भी कहा जाता है? नवपाषाण काल, पूरा पाषाण काल या ताम्र पाषाण काल या फिर लौह काल। तो किसे चाकोलिथिक युग भी कहा जाता है मित्रों? किसे कहा जाता है? ताम्र पाषाण काल को, ठीक है, ताम्र पाषाण काल को चाकोलिथिक युग भी कहा जाता है। और इसका ताम्र पाषाण क्यों कहा जाता है? क्योंकि यहाँ पर ताम तांबे की और पाषाण यानी पत्थर के जो सांस्कृतिक थे वो एक एक साथ पाए गए थे, ठीक है, इनकी संस्कृति एक साथ पाए गए थे। और जो तांबा है इस इसी के नाम से ताम्रयुग पड़ा। और तांबे में तांबा में कौन कौन सा ये अयस्क होता है, इनमें कौन कौन से धातु होते हैं? कॉपर प्लस टिन होता है, ठीक है, कॉपर और टिन का मिक्सचर होता है ये। अगला क्वेश्चन है मित्रों, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसको, ये तो हो गया, निम्न में से किस एक पुरास्थल से पाषाण संस्कृत से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के सांस्कृतिक अवशेष प्राप्त हुए हैं? बताइएगा किस एक पुरास्थल से पाषाण संस्कृत यानी पाषाण युग से लेकर हड़प्पा सभ्यता जो थी वहां तक के संस्कृत के अवशेष मिले हैं, इतने लंबे अवशेष, ठीक है। तो ये कहां पर हो जाएगा? कालीबंगा, कोटदीजी, मेहरगढ़ या फिर आमरी। तो कहां पर हो जाएगा मित्रों? ये मेहरगढ़ में, यहाँ पाषाण युग से हड़प्पा सभ्यता तक के यहाँ अवशेष प्राप्त हुए हैं, ठीक है, याद रखिएगा मेहरगढ़ में। अगला क्वेश्चन है मित्रों, नौदा टोली किस राज्य में स्थित है? बताइएगा नौदा टोली किस राज्य में स्थित है? गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश या फिर बिहार में। तो नौदा टोली कहां पर है मित्रों? ये एमपी यानी मध्य प्रदेश में है। और नौदा टोली क्यों फेमस है? क्योंकि यहाँ पर यहाँ पर जो है मिट्टी मिट्टी बांस मिट्टी बांस एवं फूस के मिट्टी बांस एवं फूस के घर मिले हैं जो कि चौकोर और वृत्ताकार रूप में होते थे। और यहाँ पे लाल और लाल लाल और काली, ठीक है, लाल और काली मृद भांड में मिले हैं, ठीक है, ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है मित्रों, बृहत पाषाण स्मारकों की पहचान की गई है। बृहत पाषाण स्मारकों की पहचान की गई है यानी मेगालिथ। बृहत पाषाण मतलब मेगालिथ। तो इसमें यहाँ कहाँ पे की गई है यहाँ की स्मारकों की पहचान? सन्यासी गुफाओं के रूप में, मंदिर के रूप में, मृतकों को दफनाने के स्थानों के रूप में या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। तो बृहत पाषाण स्मारकों की पहचान क्यों की गई है? क्योंकि यहाँ पे मृतकों को जो दफनाने का स्थान था उसे ही उसी के रूप में किया गया है, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा? Right option, right option C हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है मित्रों, राख का टीला निम्नलिखित किस नवपाषाणिक स्थल से संबंधित है? राख का टीला किस नवपाषाणिक स्थल से संबंधित है? बुधिहाल, कोल्डिहवा, ब्रह्मगिरी या संगनु कल्लू। तो कहां से संबंधित है राख का टीला? ये संगन संगन कल्लू से संबंधित है, ठीक है, संगन कल्लू। और संगन कल्लू कहां पर है? ये कर्नाटक में मैसूर के पास पड़ता है, ठीक है, मैसूर के पास पड़ता है संगन कल्लू।
और यहाँ पे जो ये राख के टीला क्यों यहाँ होता था? क्योंकि यहाँ पे जो शिकारी थे या जो मानव था वो पलायन करता था, यानी मौसमों में वो मौसमी मौसमी मानव थे, यानी जब ठंडी होती थी वो दक्षिण की तरफ भाग जाते थे और जब सर्दी होती थी सर्दी होती थी दक्षिण की तरफ जाते थे और जब गर्मी होती थी तो उत्तर दिशा की तरफ चले आते थे। और वहां पर जब आते थे तो जो उनका निवास स्थान था उसे जला देते थे और वही स्थान इनका राख के ढेर के रूप में इकट्ठा हो जाता था और टीले के रूप में बन गया। अगला क्वेश्चन है मित्रों, भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? कहेगा भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? बौद्ध प्रतिमाएं, खनिज, सोन नदी का उपागम स्थल, गुफाओं के शैलचित्र से। तो भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है मित्रों? ये गुफाओं के शैलचित्र के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। और भीमबेटका कहां पर है? ये एमपी के रायसेन जिले के आसपास पड़ता है भीमबेटका, ठीक है। तो ये गुफाओं के शैलचित्र के लिए प्रसिद्ध है और ये विश्व विरासत स्थल भी है भीमबेटका, ठीक है। ये यूनेस्को का विश्व विरासत स्थल भी है और यहाँ पे जीवन के विभिन्न रंगों, रंगों का स्वरूप मिलता है। और यहाँ पे जो चित्र पेंटिंग हुई है, यहाँ पे हाथी, हाथी सांभर, हाथी सांभर और हिरण आदि के चित्र भी मिलते हैं, ठीक है। हिरण आदि के चित्र मिलते हैं और बहुत अच्छी कलाकारियां उस इसमें हुई है, इसके लिए प्रसिद्ध है। निम्न में से कौन सा स्थल प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? बताइएगा कौन सा इसमें से स्थल प्रागैतिहासिक चित्रकला के लिए प्रसिद्ध है? अजंता, बाघ, अमरावती या भीमबेटका। तो कौन सा स्थल प्रसिद्ध है मित्रों प्रागैतिहासिक के चित्रकला के रूप में? अभी हमने आपको बताया भीमबेटका, ठीक है। ये अपने पेंटिंग यानी चित्रकला के लिए बहुत प्रसिद्ध है, तो इसका राइट ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है मित्रों, ताम्र पाषाण काल में महाराष्ट्र के लोग मृतकों को घर के फर्श के नीचे किस तरह रखकर दफनाते थे? कहेगा जो ताम्र पाषाण काल में जो मृतकें थे या महाराष्ट्र में, महाराष्ट्र के लोग, ठीक है, स्पेशली ये महाराष्ट्र के लोग मृतकों को जो आदमी मर जाता था उसे किस तरफ रखकर दफनाते थे? पूर्व से पश्चिम की ओर, दक्षिण से उत्तर की ओर, पश्चिम से पूरब की ओर या उत्तर से दक्षिण की ओर। तो किस तरह रखकर दफनाते थे? ये उत्तर से दक्षिण की ओर दफनाते थे, ठीक है, उत्तर से दक्षिण। तो इसका राइट ऑप्शन डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है मित्रों, निम्नलिखित में से किस स्थल से मानव कंकाल के साथ साथ मानव कंकाल के साथ साथ कुत्ते कुत्ते का कंकाल भी कुत्ते का कंकाल समाधान से प्राप्त हुए हैं, यानी कब्र से, समाधान मतलब कब्र से, ठीक है, कब्र से प्राप्त हुआ बुर्ज होम, ब्रह्मगिरी, मास्की या चिराद। तो कहां से प्राप्त हुए मित्रों मानव के साथ कुत्ते का कंकाल? ये बुर्ज होम से प्राप्त हुआ है, ठीक है। और बुर्ज होम कहां पर पड़ेगा? ये कश्मीर में पड़ेगा, श्रीनगर के आसपास, ठीक है, श्रीनगर के पास पड़ेगा ये बुर्ज होम, ठीक है। यहाँ पर जो मालिक होता था कुत्ते का, उसके साथ जब मालिक मर जाता था उसके साथ उसके कुत्ते को भी दफना दिया जाता था, इसलिए कंकाल मिले थे। तो इसका राइट ऑप्शन बुर्ज होम हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है मित्रों, गर्त आवास के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। गर्त आवास यानी गड्ढे में घर जहां वो निवास करते थे। कहां से ये साक्ष्य मिले हैं? बुर्ज होम से, ब्रह्मगिरी से, संगन कल्लू से या कोल्डिवा से। तो कहां से मिले हैं मित्रों गर्त आवास? ये बुर्ज होम से मिले हैं, कश्मीर से, ठीक है। बुर्ज होम कहां पर है? कश्मीर से। ये कश्मीर से जो गर्त आवास यानी वहां के लोग जो थे गड्ढों में घर बनाकर रहते थे, जिससे जंगली जानवरों से सुरक्षा प्राप्त हो जाए, और गड्ढा कर लेते थे, उसी में रहते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है मित्रों, विंध्य क्षेत्र के किस शिलाश्रय से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं? बताइएगा विंध्य क्षेत्र में लगभग किस क्षेत्र से मानव कंकाल मिले हैं? लेखिया, घघरिया, मोहराना मोरहना पहाड़ या बगही खोर। तो कहां से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं मित्रों? ये लेखिया से, ठीक है, लेखिया से सर्वाधिक मानव कंकाल मिले हैं। कितने? लगभग लगभग 27, ठीक है, 27 मानव कंकाल मिले हैं। और लगभग ये मिर्जापुर के क्षेत्र के आसपास होगा, क्योंकि विंध्य क्षेत्र उधर ही पड़ता है ना, तो ये लेखिया हो जाएगा मित्रों। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहां पर है? तयगा राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कहां पर है? भोपाल, बस्तर, चेन्नई या गुवाहाटी। तो कहां पर है मित्रों राष्ट्रीय मानव संग्रहालय? ये भोपाल में है, ठीक है, भोपाल में है। और इसका नाम चेंज करके इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कर दिया गया है, ठीक है। राष्ट्रीय संग्रहालय, राष्ट्रीय मानव संग्रहालय से बस इसके सामने इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मानव संग्रहालय कर दिया गया है, ठीक है मित्रों। तो इसका राइट ऑप्शन ये हो जाएगा। तो मित्रों हमारे क्वेश्चन खत्म हुए, पाषाण काल से हमने सारे क्वेश्चंस ले लिए हैं। और अगर सेशन पसंद आया तो आप लोग लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। मिलते हैं अगले सेशन में मित्रों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।